जय हिंद IT family, this is Pankaj and welcome to our channel learning with Pankaj. ये वीडियो आप सबके लिए हो सकता है काफ़ी महत्वपूर्ण, क्योंकि हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं coordinate geometry चैप्टर का कंप्लीट फार्मूला देखेंगे इस वीडियोस में। ओके, और इस वीडियो के बाद में आपको मैथ्स से डर नहीं लगेगा, मैथ्स आपसे डरेगा, क्योंकि हम लोग बात करेंगे टोटली जो भी coordinate geometry का formula होता है उसे कंप्लीट एक क्वेश्चंस के जरिए आपको क्वेश्चन समझाया जाएगा, फिर formula उस पर बता दिया जाएगा कि इस पर कैसे आपके एग्जाम में क्वेश्चंस होंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को, देखते हैं कि इस चैप्टर में कौन कौन से formula है और उसको किस तरह हमें अप्लाई करना चाहिए, तो उसे देख। तो coordinate geometry चैप्टर का, I mean निर्देशांक ज्यामिति चैप्टर जो चैप्टर है, इसका फर्स्ट formula है क्या, दूरी सूत्र, ठीक है। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि हर एक भाई अगर आपको ये formula समझ में आ रहा है तो इसके बाद हम लोग काफ़ी सारे मतलब जो आपको टॉपिक्स होगा इसी formula से क्लियर होगा। तो हम लोग समझते हैं कि ये डिस्टेंस formula क्या होता है। जस्ट लाइक अगर मान लीजिए ये दो बिंदु अगर कोई दिया गया, लेट यहाँ पे पॉइंट ए और ये पॉइंट बी, मतलब बिंदु, इसको हम लोग कह लेते हैं X one Y one X two Y two, ठीक है। अब इसके बीच की हमें दूरी निकालना है, क्या करना है, इसके बीच की दूरी निकालना है। तो दूरी का formula, I mean distance formula जो होता है, दूरी सूत्र जिसको कहते हैं, वो formula होता है X one minus X two का whole square plus Y one minus Y two का होल स्क्वायर, ठीक है। ये आपको formula याद रखना है, मतलब डिस्टेंस जब कभी भी अगर दो बिंदु की डिस्टेंस निकालना हो तो ये formula याद रखना है, क्या, x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर। अब क्या होगा, कभी कभी अगर बच्चे कोई कंफ्यूजन में अगर ऐसे कोई कर दे कि x two minus x one अगर हम लोग करके बना दे, और sorry sorry y two minus y y one करके बना दे इसको, तो क्या इस पर कोई इफेक्ट पड़ेगा आंसर पे? तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है, आंसर सेम ही आएगा, क्योंकि अगर माइनस में भी आएगा तो स्क्वायर है, तो स्क्वायर से क्या होगा, ये खत्म हो जाएगा। तो आपको वो ये formula यूज़ करो या ये formula यूज़ करो, तो आपको ये ज़्यादा बेस्ट है, याद हो जाएगा अभी भी क्या, x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर। ये formula मैंने बोला काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस formula को आप समझते हैं तो कई सारे टॉपिक भी आपका क्लियर हो जाएगा। ओके, चलिए, कभी कभी क्या होता है कि डिस्टेंस अगर मूल बिंदु से निकालने के लिए दे देता है, जैसे क्या होगा कि अगर जैसे यहाँ पे हुआ ना कि एक पॉइंट जो दे रखा है ए और बी, मतलब क्या होगा कि एक पॉइंट रहेगा लेकिन सेकेंड पॉइंट यहाँ पे क्या होगा, बी जो पॉइंट हो गया वो अगर मूल बिंदु होगा तो मूल बिंदु से अगर दूरी निकालना हो तो क्या निकालेंगे, ठीक है, अगर मूल बिंदु से दूरी निकालना हो तो इसके लिए formula क्या यूज़ कर लोगे आप, तो इसके लिए formula आप यूज़ कर सकते हो, दूरी बराबर इसका formula हो जाएगा X one square plus Y one square, ठीक है। ये आपका formula हो जाएगा। याद रखेंगे क्या, जब अगर मूल बिंदु हो, एक क्या होगा पॉइंट आपका मूल बिंदु होगा, तो क्या यूज करेंगे हम लोग, X one square plus Y one square. चलिए तो देखते हैं इस क्वेश्चन पे कैसे formula यूज करना है। ओके, जैसे देख लो यहाँ पे बोला गया क्वेश्चन क्या, बिंदु इतना और इतने के बीच की क्या करना है, दूरी ज्ञात करना है। मतलब जब कभी भी अगर आप देखो आपके एग्जाम में हमेशा इस तरह का ही क्वेश्चन होता है, कोई भी ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं पूछा जाता, आसान से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। जैसे बोला गया बिंदु इसके और इसके बीच की दूरी ज्ञात करना है, और जब भी दूरी ज्ञात करने की बात करते हो आपको ये formula यूज़ करना है, ठीक है। चलो ठीक है, तो यहाँ पे देख लो, यहाँ है X one X two Y one Y two, ये चीज़ है। तो आपको पहले क्या करना है, सॉल्व करने से पहले आप यहाँ पे लिख लेना है एक्स वन वाई वन, ठीक है। तो देखो इसमें हो जाएगा एक्स वन और ये वाई वन हो गया, फिर x two y two, okay. तो आप देख लो क्या फाइव और ये फोर हो गया, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब दूरी का formula है यहाँ पे क्या, देखिए दूरी का formula क्या होता है, root under X one minus X two का whole square plus Y one minus Y two का होल स्क्वायर, ओके। अब चलो देखो भाई साहब, देखो को बोला जाता है क्या कि formula किसी भी मैथ्स का ना उसकी औकात दिखा देता है, ठीक है। मतलब क्या, अगर आपको formula पता हो तो कैसा भी मैथ्स हो आप उसको चुटकियों में या, मतलब सॉल्व कर सकते हो, ओके। अब देखो मैंने formula पुट कर दिया, अब हमें क्या करना है, जो छोटा सा अगर किसी के पास अगर कॉमन सेंस होगा ना आराम से सॉल्व करके दिखाएगा। देखो क्या है, एक्स वन की वैल्यू कितना है यहाँ पे टू, तो यहाँ पे देखो टू डाल दिया, Y two sorry X two का वैल्यू कितना है यहाँ पे फाइव, तो फाइव डाल दिया, इसका होल स्क्वायर तो होल स्क्वायर प्लस देखो वाई वन कितना है फोर और फिर वाई टू कितना है, ये भी क्या है आपका फोर, इसका स्क्वायर तो इसका स्क्वायर कर दिया, ओके। अब चलते देखिए यहाँ पे आपको देखो बाबू यहाँ पे घटाना है क्या, दो में से पाँच घटाना है, मतलब कि पाँच में से दो घटा सकते हैं, तो पाँच में से अगर हम लोग दो घटा ले तो माइनस तीन हो जाएगा, तो माइनस तीन का स्क्वायर प्लस यहाँ पे चार में से चार घट जाएगा, मतलब क्या जीरो का स्क्वायर। आपको पता है बाबू कि तीन का स्क्वायर कितना होता है, नौ होता है, तो ये हो जाएगा नौ, और कहोगे सर माइनस कहाँ गायब हो गया, तो स्क्वायर से हमेशा माइनस क्या होता है खत्म हो जाता है, ठीक है। और जीरो का स्क्वायर क्या हो जाएगा जीरो, अब ये हो जाएंगे नौ, नौ का वर्गमूल कितना होता है तीन होता है, तो ये हो गया तीन इकाई, ओके। देखो आराम से आंसर निकालिए। तो भाई साहब कह सकते हो आप क्लास को ही, अगर हम तो अगर कह सकते हैं कि जरूरी है 10th का है, लेकिन अगर बच्चे एट में भी अगर जो बच्चे होंगे वो अगर एक बार सही से देखेंगे उनको भी ईजी वे में आपको समझ में आ जाएगा। बस आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि formula समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो ये देखो क्वेश्चन रहेगा, इस तरह का formula रहेगा, इस तरह का क्वेश्चन होंगे, आपको याद रखना है, आराम से सॉल्व कर लोगे, ओके। अब इसी पे क्वेश्चन क्या होगा, जैसे मान लीजिए क्वेश्चन अगर पूछ दे आपसे कि बिंदु इतना, इसी को हम लोग थोड़ा सा एडिट कर लेते हैं, बोला गया बिंदु, चलिए बोला गया बिंदु ठीक है, यहाँ पे देख लो, बोला गया कि बिंदु जो है ना दो और चार का दूरी मूल बिंदु से ज्ञात करना है, ठीक है। अब मूल बिंदु से बोला तो डायरेक्टली हम लोग ये formula यूज़ कर लेंगे क्योंकि टाइम वेस्ट करने से कोई फायदा नहीं होगा, ओके। और यहाँ पे देख लो मूल बिंदु में क्या है, एक्स वन और Y one, X two Y two कोई जिक्र नहीं किया गया है, तो हम लोग क्या करेंगे डायरेक्टली आपका आंसर मतलब इसको सॉल्व करना है तो मैं क्या कर लूँ, यहाँ पे बोल सकते हैं एक्स वन आपका कितना है दो और वाई वन कितना है चार है, तो सीधे दूरी निकाल देते हैं ना मूल बिंदु से, क्या एक्स वन का स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर प्लस में चार का स्क्वायर कितने हो जाएंगे, चार प्लस में सोलह मतलब क्या बीस रूट में अभी क्या हो जाएंगे, इसको हम लिख सकते हैं चार पंचे बीस मतलब दो रूट पाँच इकाई, ओके ठीक है। अब कहोगे सर आपने ये कर दिया, आप ये वाले formula से भी तो यूज़ करके हम लोग बना सकते हैं जी, तो आप ये भी formula यूज़ करके बना सकते हो, लेकिन कैसे, तो देखो बाबू जब कभी भी मूल बिंदु बोलता है ना तो मूल बिंदु का कोऑर्डिनेट जो होता है वो होता है जीरो और जीरो, तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं एक्स टू वाई टू कितना जीरो और ये भी क्या हो जाएगा जीरो। तो अगर चार में से दो सॉरी दो में से अगर क्या करोगे आप जीरो घटाओगे फिर भी दो हो जाएगा, चार में से दो अगर जीरो घटाते हो फिर भी चार हो जाएगा, तो आप वो डालो या ना डालो सब क्या है सेम है, ओके। तो आप क्या कर सकते हो इस तरह देख लो, इस formula का यूज़ करके हम लोग डिस्टेंस निकाल सकते हैं, ओके। I hope समझ में आ रहा होगा। चलिए तो नेक्स्ट देखते हैं। ओके, तो अगर आपको डिस्टेंस formula समझ में आ गया मतलब दूरी सूत्र आ गया है, तो हम लोग देखेंगे इसका उपयोग कहाँ कहाँ पे किया जाता है। अगर आपको आ गया है तो यस या नो कमेंट करें, because सबसे महत्वपूर्ण जो कहते हैं ना coordinate geometry का सबसे महत्वपूर्ण अगर formula हो, इंपॉर्टेंट formula होता है, वो दूरी सूत्र ही होता है, ठीक है। चलिए तो इसका यूज़ हम लोग करके देखते हैं। पहला, जैसे पहला अगर मान लीजिए लिखेंगे हम लोग समद्विबाहु त्रिभुज के लिए, देखो भैया, तो पहले तो हम लोग त्रिभुज लेते हैं, यहाँ पे इसका नाम कोऑर्डिनेट ले लेते हैं ए बी सी, ओके। चलिए अब इसका कुछ ना कुछ क्या होगा कोऑर्डिनेट I mean इसका दिया रहेगा, मतलब जैसे X one Y one X two Y two X three Y three, मतलब इस तरह तीन बिंदु आपको दे रखा होगा, ठीक है। अब उसके बाद बोला गया, मतलब बोले रहे, मतलब बोलेगा कि सिद्ध करे कि ये जो कोऑर्डिनेट है, मतलब ये जो निर्देशांक दिया गया ये क्या होगा, समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष है या नहीं है, इस तरह का आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो करना क्या है यहाँ पे देख लो बापू, जब कभी अगर त्रिभुज की अगर बात किया जाए ना तो यहाँ पे देखो डिस्टेंस किसके किसके बीच में होगा, एक ए और बी, दूसरा बी और सी और तीसरा ए और सी, ये तीन मतलब दूरी निकालना है। मतलब आपको क्या क्या निकालना है, देखो यहाँ पे एक बार ए बी निकाल लेना है, फिर बी सी और एक बार ए सी, ठीक है भैया। मतलब क्या दूरी आपको निकालना है, ये सब का यूज किससे करना है आपको, दूरी सूत्र।
सॉरी, ओके, सबको क्या करना है, दूरी सूत्र का प्रयोग करके आपको क्या क्या निकालना है, ए बी, बी सी और ए सी। मतलब पहले आपको इसके इसके बीच की दूरी निकाल लेना है, फिर इसके इसके, इसके और फिर क्या इसके। अब क्या होगा, बोला समद्विबाहु मतलब क्या समान दो, मतलब क्या होगा कि कोई दो इक्वल डिस्टेंस आएगा, ठीक है ना। इसमें मतलब कोई दो होना चाहिए जैसे बराबर, मतलब जैसे क्या हो गया ए बी बराबर आ जाएगा किसके, ए सी, ओके। और आप ऐसे भी कह सकते हो कि कोई दो बराबर आना चाहिए, कोई दो बराबर होना चाहिए, ओके। मतलब क्या आपको दूरी निकालना है, ये तीन दूरी निकालना है, पहले ए बी, फिर दूसरा बी सी और तीसरा ए सी, मतलब इस इसके बीच में, फिर इस इसके बीच में और फिर ए सी के बीच में, मतलब दूरी निकालना है। इन दूरी में से क्या होगा, कोई दो बराबर, जैसे अगर मान लीजिए कि दो का आंसर बराबर आएगा तो हम लोग बोलेंगे समद्विबाहु त्रिभुज का शीर्ष है, ठीक है। चलिए दूसरा अगर बात करते हैं, यहाँ पे लिखा गया समबाहु, समबाहु त्रिभुज के लिए तो क्या करेंगे, समबाहु त्रिभुज की अगर बात करें तो सिंपल सी बात है, देख लो यहाँ पे लेट ए बी और सी, और एक आप दिमाग में सेट ही कर लो कि जब कभी भी अगर त्रिभुज की बात हो ना तो वहाँ पे आपको तीन डिस्टेंस एकदम हमेशा निकालना ही निकालना है, ठीक है। यहाँ भी क्या क्या निकालोगे आप, पहला दूरी क्या हो जाएगा ए और बी, फिर उसके बाद बी और सी, और उसके बाद ए और सी, ओके। और यहाँ पे बोला समबाहु, मतलब समबाहु का मतलब होता है कि समान भुजा, ओके। समान भुजा मतलब क्या, इसका सभी मतलब तीनों जो होगा ना, तीनों बराबर आना चाहिए, तीनों, ठीक है ना, तीनों का मान बराबर होगा, ठीक है। मतलब जितना भी आंसर आएगा तीनों का आएगा। अगर इसका पाँच आ गया, अगर इसका पाँच आंसर आया तो इसका भी पाँच आना चाहिए, इसका भी पाँच आना चाहिए, मतलब तीनों का तीनों के आंसर आंसर आएगा, बराबर आ गया तो बोलेंगे समबाहु त्रिभुज का शीर्ष है, नहीं तो नहीं है, ठीक है। समझ में आ रहा है? और भाई समझ में आ रहा है ना ये क्या मतलब दूरी निकालना है, मतलब पहले जैसे बता रहा हूँ कि इसके इसके बीच में दूरी निकाल लीजिएगा, फिर इस इसके बीच में दूरी निकाल लीजिएगा, फिर और इसके और इसके बीच में दूरी निकालिएगा। तीनों अगर इक्वल आ गया तो समद्विबाहु, दो अगर बराबर आ गया तो समद्विबाहु, ठीक है, ये समझ में आ रहा होगा। करते हैं तो तीसरा होता है समकोण त्रिभुज। समकोण त्रिभुज, अब इसके लिए क्या कंडीशंस होगा, तो कंडीशंस किसका है, यहाँ भी त्रिभुज है तो भाई तीन निकालना पड़ेगा। क्या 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 डिस्टेंस निकालोगे, देखो पहला सिंपल से यहाँ पिक्चर, मतलब कहाँ कहाँ रास्ता दिख रहा है, एक ये वाला रास्ता, एक ये रास्ता और एक ये रास्ता, मतलब दोनों तीनों के बीच में दूरी निकालना है। मतलब क्या, पहले आप निकाल लोगे ए बी, बी सी और ए सी, ये तीन आपको निकालना ही निकालना है। जब कभी भी त्रिभुज की बात हो तो ये तीन निकालना है, ओके। अब देखो समकोण में क्या होता है, ठीक है, यहाँ पे तो हमें पिक्चर है तो समझ में आ रहा है कि भाई चलो ये यहाँ पे कर्ण है और ये लंब है, आधार है, लेकिन जब अगर कंफ्यूजन हो तो कैसे बताएंगे कि कौन किसको मान लिया, ठीक है। तो यहाँ पे हम सिंपल अपना ट्रिक कहते हैं कि दो, सॉरी, कोई दो छोटे मान का वर्ग बड़े मान के वर्ग के बराबर होगा। योग बड़े मान के वर्ग के बराबर होगा। ओके डियर, चलो देखो यहाँ पे क्या कंडीशन है। जैसे यहाँ तो अभी मैंने मतलब इस तरह पिक्चर बनाया कि चलो यहाँ पे दिख रहा है ये लंब है, ये आधार और ये कर्ण है, ठीक है। लेकिन जब अगर आपको पता नहीं हो तो आपने तीन तो निकाल लेगा, मतलब निकाल लोगे ए बी, बी सी और ए सी, लेकिन फिर आपको समझ में नहीं आएगा कैसे करना है, तो दो छोटे छोटे, जैसे मान लीजिए कि आपने दूरी निकाला, एक का आ गया रूट दो, एक का आ गया फिर रूट दो, ठीक है, और एक का आ गया दो रूट दो, इस तरह आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया कि भाई इस तरह आपका जो आंसर आएगा तो इनमें दो छोटे वाला, मतलब जैसे ये दोनों छोटा है, इसका स्क्वायर करो, मतलब वर्ग का मतलब स्क्वायर होता है, तो इसका स्क्वायर करो, इसका स्क्वायर करो और जोड़ो तो इसके स्क्वायर के बराबर आ जाएगा। ये कहने का मतलब है, ठीक है, कि इसका स्क्वायर इसके स्क्वायर के मतलब जब दोनों छोटका वाला जो होगा ना उसका स्क्वायर करोगे, फिर बड़े वाले स्क्वायर करोगे तो योग में दोनों क्या आना चाहिए, बराबर आ जाएगा। तो यही इसका कंडीशंस कहता है क्या, समकोण का कहता है, ठीक है। तो आपको ये तीन चीज़ निकालना है, ओके, और कोई दो छोटे का जोड़ेंगे तो हम क्या होगा, तीसरे के बराबर आ जाना चाहिए, ठीक है। तो ये समकोण का हो गया कंडीशन। फॉर्मूला है यहाँ पे कंडीशन है संरेख के लिए, ओके, क्या है, संरेख के लिए। संरेख I mean यहाँ पे रैखिक भी लिखा रहेगा, ओके, कभी कभी क्वेश्चंस में रैखिक भी पूछ देता है, जिसको हम लोग लीनियर बोलते हैं, ओके। तो इसके लिए क्या कंडीशंस होगा, तो चलिए मान लीजिए यहाँ पे मैंने तीन ले लेता हूँ पॉइंट्स, ए बी और ये सी। आपको बोलेगा सिद्ध करें कि ए बी सी क्या है, संरेख है, ओके। तो इसके लिए, और देखो बाबू हमेशा बोल रहा हूँ कि भाई जो डिस्टेंस फार्मूला है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, because अगर आपको डिस्टेंस फार्मूला आ गया तो ये सब क्या है आराम से बनाओगे, कुछ नहीं है, थोड़ा सा लॉन्ग होगा और क्या है आराम से अगर सबको सॉल्व करना आएगा तो एक कंडीशंस के जरिए आप सॉल्व कर लोगे। सबका कंडीशन आपको दिमाग में सेट रखना है, जो कि मैं कंडीशन अभी बता रहा हूँ। तो संरेख के लिए क्या कंडीशन है वो देख लेते हैं। देखो बाबू यहाँ पे तीन पॉइंट्स हैं, रास्ता क्या क्या दिख रहा है, एक ये दिख रहा है और एक ये दिख रहा है। मतलब पहले तो मुझे क्या क्या यहाँ पे निकालना पड़ेगा, एक निकालना पड़ेगा ए बी, फिर उसके बाद क्या बी सी, और एक पूरा यहाँ से यहाँ तक तो है क्या ए सी, ओके समझ में आ रहा है, मतलब क्या देख लो, एक यहाँ पे ए बी, फिर एक बी सी और एक पूरा ए और सी, ए सी जिसको हम लोग कह दिया, ठीक है। तो यहाँ पे कंडीशंस क्या हो जाएगा, देखो बाबू यहाँ भी कोई सेम क्या होगा, यहाँ पे वर्ग नहीं करना है, यहाँ पे क्या होगा ना, जैसे हम लोग कह सकते हैं ए सी बराबर A B plus B C, ये कंडीशंस हो गया। मतलब क्या कि जो पूरा दूरी है ये पूरा यहाँ से यहाँ तक है ना, ये छोटे छोटे योग अगर हम इसको जोड़े तो क्या होगा, इसके बराबर में आ जाएगा, ओके। तो हम लोग यहाँ भी अपना जो कहते हैं ना तरीका, जो बिहारी ट्रिक है वो कर लो, मतलब दो छोटे, दो छोटे मान का योग, मतलब योग का मतलब जोड़, ठीक है ना, बड़े मान के बराबर होगा। ओके डियर, मतलब क्या, चलो फिर समझ लेते हैं। बोला गया कि कोई दो छोटे, जैसे माने आपने यहाँ पे तीन निकाला ना, क्या क्या, ए बी बी सी और ए सी, तीन चीज़ आपने निकाला। अगर मान लो कि एक का आंसर दो आ गया, एक का आंसर चार आ गया, ठीक है, और जैसे मान लीजिए ए बी निकाला, ये बी सी और एक ए सी आ गया मान लीजिए कि छः। ओके, तो बोला क्या गया कि जो दो छोटे वाला है ना, उन दोनों का योग, मतलब दोनों को जोड़ोगे ना तो बड़े के बराबर में आ जाना चाहिए। तो देखिए इन दोनों को अगर हम लोग जोड़े, चार दो छः, देखो बराबर में छः आ जाएगा। ओके, तो यही बोला संरेख के लिए, और ये काफ़ी महत्वपूर्ण होगा because ये आपके एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। एक क्वेश्चन इसका होता ही है कि सिद्ध करे कि बिंदु ए बी सी संरेख है, ठीक है। तो आपको दूरी निकाल लेना है किसके, ए बी के बीच में, फिर बी सी के बीच में, फिर ए सी के बीच में। ओके, और दो छोटा वाला जो वैल्यू होगा उन दोनों को जोड़ना है, बड़े वाले के क्या होगा, बराबर में आ जाएगा, तो बोलेंगे संरेख है, और अगर बराबर नहीं आया तो बोलेंगे संरेख नहीं है। I hope समझ में। तो नेक्स्ट जो हमारा फिफ्थ है समांतर चतुर्भुज के लिए। अब इसके लिए क्या क्या कंडीशंस होगा वो देख लेते हैं। पहले हम लोग पिक्चर बना लें, इसका क्या होगा, सॉरी, चलिए ए बी सी और डी। ओके, मतलब ये मैंने समांतर चतुर्भुज लिख बना लिया, ठीक है। और इसके लिए क्या क्या कंडीशंस होगा, तो पहले देखो यहाँ भी क्या क्या, पहले दूरी क्या क्या निकालोगे बता सकते हो आप लोग, कमेंट करो अगर बता पाओगे तो क्या क्या निकालना है इसका दूरी। देख लो इसमें दूरी क्या क्या, मतलब रास्ता कितने दिख रहा है, एक रास्ता दिख रहा है ये वाला, एक रास्ता ये, एक रास्ता ये और एक रास्ता ये, मतलब यहाँ पे चार रास्ता है, मतलब आपको चार चीज़ निकालना पड़ेगा। क्या क्या, इस रास्ते का नाम क्या है, पहला देख लो, पहला रास्ता का नाम क्या है, ए और बी, तो आपको निकालना पड़ेगा ए बी। फिर उसके बाद क्या है यहाँ पे देख लो बी सी, फिर उसके बाद सी डी बोल सकते हो या डी सी, कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद क्या डी ए या ए डी, ओके कोई दिक्कत, डी ए या ए डी आप लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। यहाँ पे आपको चार निकालना पड़ेगा, ठीक है। मतलब यहाँ पे देखो समांतर चतुर्भुज, मतलब देखो बाबू वहाँ पे लिखा ही रहेगा क्या, जैसे वहाँ पे चार दिया रहेगा ए बी सी और डी, इस तरह चार बिंदु आपको दिया रहेगा, एक्स वन वाई वन ऐसे करके कुछ सबका वैल्यू कुछ ना कुछ दिया रहेगा। बोलेगा कि मतलब इस तरह देखकर कि बिंदु इतना ए बी सी डी ऐसा कुछ इसका वैल्यू रहेगा, सिद्ध करे कि ये समांतर चतुर्भुज के शीर्ष है या नहीं। ओके डियर, तो आपको पहले तो दूरी निकाल लेना है किसके किसके बीच में, तो मैंने यहाँ पे लिख रखा है चार आपको निकालना पड़ेगा, क्या A B B C C D और ए डी। क्या निकालना है आपको, दूरी निकालना है। क्या निकालना है आपको, दूरी निकालना है। ओके चलो अब भाई इसका कंडीशन क्या है, आपने तो दूरी निकाल लिया, लेकिन आपको कैसे पता चलेगा ये समांतर चतुर्भुज के शीर्ष है या नहीं है। ओके डियर, तो देख लो ऐसे यहाँ पे पिक्चर दिख रहा है, तो ये इसके बराबर है और ये इसके बराबर है। ओके, मतलब क्या हम लोग कह सकते हैं ए बी जो बराबर आ जाएगा वो आ जाएगा क्या सी डी, मतलब ए बी जो बराबर आएगा सी डी का, और दूसरा क्या हो जाएगा हम लोग कह सकते हैं ए डी जो बराबर आ जाएगा बी सी का। ओके, ये तो किताब की बात हो गई, लेकिन हम लोग अपना ट्रिक क्या कहेगा, तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे चार चीज़ निकलेगा ना बच्चे, यहाँ पे क्या चार दूरी निकलेगा, ए बी सी डी चार निकालना है, तो चार में क्या होगा, कोई दो दो आपस में बराबर होगा, ओके, क्या याद रखना है बाबू, जैसे आपने चार निकाला तो उसमें दो दो वैल्यू आपस में क्या होगा, बराबर आएगा। जैसे मान लीजिए आपने यहाँ पे आंसर मतलब ए बी अगर आ गया आपका मतलब दो, ठीक है, ए बी दो आ गया, चलिए ठीक है, बी सी चार आ गया, फिर क्या हो गया डी सी अगर दो आ गया, फिर ए डी चार आ गया, ठीक है। तो बोला कि दो दो आपस में बराबर आएगा, तो देख लो यहाँ पे ये दोनों बराबर है, फिर ये दोनों बराबर है ना। तो इसी तरह आपका अगर आ गया तो बोल देना ए बी सी डी क्या है, समांतर चतुर्भुज के शीर्ष है या नहीं है। ओके चलो ठीक है, अब इसी में थोड़ा सा क्या होता है, चेंजिंग हो जाता है। समांतर चतुर्भुज की कंडीशन से थोड़ा सा अगर चेंज हम लोग कर दें तो वो बन जाएगा आयत। क्या बन जाएगा बाबू, आयत के लिए, ठीक है। हम लोग थोड़ा सा इसको क्या करते हैं, चलिए या चलिए इसको हम लोग पहले आयत बना लेते हैं। आयत के लिए क्या कंडीशन हो जाएगा, आयत के लिए। ओके चलो, अब आयत मतलब रेक्टेंगल। अब रेक्टेंगल के लिए क्या क्या कंडीशन होगा, बस कुछ नहीं, आपको भी सेम ये निकालना है, उसमें भी यही कंडीशन होगा, दो आपस में बराबर होगा, लेकिन एक नया चीज़ बन जाएगा यहाँ पे जिसको हम लोग डायगोनल I mean विकर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं, विकर्ण। तो एक विकर्ण क्या बन गया, देखिए यहाँ पे ए सी और एक क्या निकल गया बी डी ना, यहाँ पे दो हो गया। तो एक पहले यहाँ तक तो कंडीशन सेम है, वही काम करना है आपको, चार चीज़ निकाल लेना है जो कि दिख रहा है। ओके, आपस में क्या होगा, दो दो बराबर हो जाएगा। इसके बाद एक आपको निकाल लेना है बाबू क्या, विकर्ण। क्या निकालना है, विकर्ण। विकर्ण का नाम क्या हो गया, यहाँ पे देखिए क्या क्या निकालना पड़ेगा आपको। एक निकालना है आपको, सॉरी मैं इधर करके लिख देता हूँ ऐसे, आपको निकालना है ए सी और क्या है B D, sorry B D, और ये दोनों आपस में क्या होगा, बराबर आएगा, ठीक है। अगर ये बराबर आ जाएगा तो बोलेंगे आयत है, नहीं तो नहीं। बस आयत के लिए क्या कर दिए, एक नया जोड़ दिए, विकर्ण जोड़ दिए, ठीक है, याद हो जाएगा। मतलब क्या, आपको चार निकालना है दूरी, ठीक है, आपस में दो दो बराबर हो जाना चाहिए। फिर उसके बाद हम लोग को विकर्ण निकालना है, और ये भी क्या है, दूरी ही है। क्या निकालना है बाबू, दूरी फार्मूला, मतलब दूरी सूत्र जो दिखे ना वही निकालना है, ठीक है। दूरी सूत्र से निकाल लेना इसको भी, दूरी सूत्र का यूज करके क्या करेंगे, इसको निकाल लेंगे, ठीक है। Then अगर ये भी बराबर आएगा तो बोलेंगे आयत का शीर्ष है, नहीं तो नहीं है, ठीक है, समझ में आ रहा है। ओके चलिए, तो इसका नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट जो अपना पॉइंट है वो है समचतुर्भुज। अब देखते हैं इसका कंडीशंस क्या क्या होता है। तो पहले हम लोग क्या करते हैं, समचतुर्भुज का एक पिक्चर ड्रॉ कर लेते हैं। समचतुर्भुज मीन्स एक वर्ग की तरह ही पिक्चर इसका भी होगा, ठीक है, मतलब इस तरह लेट इसका भी ए बी सी और डी। ओके, अब इसमें भाई साहब क्या क्या कंडीशंस होगा वो देख लेते हैं। तो पहले आप मुझे बताओगे कि दूरी किसका किसका आप निकालोगे, ठीक है, आंसर कमेंट करो क्या क्या इसका मतलब क्या होगा, दूरी आप किस किस के बीच में निकालोगे। ओके चलिए, अगर आपने कर दिया है तो चलो ठीक है, अब मैं बताता हूँ कि किसके किसमें दूरी निकालना है आपको। देखो यहाँ पे रास्ता कितना दिख रहा है, यहाँ पे मुझे चार रास्ता दिख रहा है, क्या चारों रास्ता का नाम भी है। पहला रास्ता का नाम ए बी, क्या है आपका ए बी, दूसरे रास्ता का नाम बी और सी, तीसरे रास्ता का नाम सी और डी, और वो देखो एक भाई कौन है, ए और डी, हो गया चार। ये क्या निकालना है आपको, दूरी सूत्र से निकाल लेना है, ठीक है। ये क्या निकालोगे आप, दूरी सूत्र।
चलो इससे क्या करना है, दूरी निकाल लेना है। नेक्स्ट इसके बाद क्या होगा, जब ये आप निकाल लोगे तो ये देखो क्या है, यहाँ पे नाम ही लिखा गया समचतुर्भुज। ओके, मतलब क्या भाई, इसका सिंपल कि चारों का जो भी डिस्टेंस आया ना वो सभी क्या होगा, आपस में बराबर होगा, चाहे जितना भी आए। इसका अगर आंसर पाँच आ रहा है तो सबका चारों का पाँच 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 ही आंसर आएगा। रूट में अगर जो कुछ भी आ गया वो सेम ही होना चाहिए, चाहे इसका जो आंसर आएगा सब आपस में क्या होगा, सभी आपस में समान होगा, ठीक है, आपस में सभी मान बराबर होगा, ठीक है, लिख सकते हैं हम लोग। ओके, चाहे जितना भी आंसर आएगा चारों का बराबर ही आना चाहिए। तो ये हो जाएगा क्या, समचतुर्भुज। अब इसी से रिलेटेड एक हो जाता है क्या, समचतुर्भुज का ही फोटोकॉपी कह सकते हो वर्ग, ठीक है। तो हम लोग इसी को इरेज करके लिख देते हैं क्या, वर्ग। ये समझ में आ रहा है, बस चार दूरी निकालना, चारों का आंसर क्या होना चाहिए, बराबर आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट अगर हम लोग बात करते हैं वर्ग की, ओके, तो लिख लेते हैं हम लोग वर्ग के लिए, स्क्वायर के लिए क्या कंडीशन होगा। तो देखो बाबू सेम यहाँ तक तो सेम आपको करना ही है, मतलब चार आपको निकालना है क्या, A B, B C, C D और ए डी, ये आपको निकाल लेना है। Then इसके बाद क्या करना है डियर, इसके बाद जो करते हैं यहाँ पे एक नया सा आ जाता है विकर्ण, जैसे कि आयत में आ गया था, यहाँ पे आएगा डायगोनल I mean विकर्ण, क्या क्या विकर्ण, जिसका क्या क्या होगा भाई, यहाँ पे एक विकर्ण हो गया आपका ए सी और एक हो गया बी डी। ओके, और ये दोनों क्या होगा, आपस में बराबर होना चाहिए, दोनों का वैल्यू क्या होगा, बराबर, मतलब जितना इसका वैल्यू होगा वही बी डी का भी वैल्यू होगा। अगर ये भी दोनों क्या होगा, दोनों बराबर आ जाएगा, बराबर होगा तो क्या होगा बाबू, ये बोल सकते हो अगर ये दोनों बराबर आ गया तो बोलेंगे ये वर्ग का शीर्ष है, ठीक है ना। बस सम, समचतुर्भुज के लिए बस इतना ही पे कर देना था, छोड़ देंगे। लेकिन वर्ग जैसे ही बोलेगा तो क्या बोलेंगे हम लोग, इसमें निकाल लेंगे ए सी और बी डी, मतलब विकर्ण निकालेंगे। अगर ये विकर्ण भी दोनों आपस में बराबर हो जाएगा तो हम लोग बोलेंगे ये वर्ग है या नहीं, ठीक है ना। देखो बाबू, I hope कि आपको समझ में आ रहा है। और ये जितने भी अभी तक मैंने आपको कंडीशन बताया है, सब कंडीशंस में बस क्या है, दूरी सूत्र ही अप्लाई हो रहा है। तो दूरी आपको क्या करना है, अगर आपको दूरी सूत्र समझ में आ गया तो ये सारे के सारे कंडीशंस आप लोग नॉर्मली बना सकते हो या सॉल्व कर सकते हो। और इस तरह का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पक्का पूछा ही जाता है, तो इसलिए आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आराम से क्या करें, देखिए इसको और रिपीट करें, और जो भी प्रॉब्लम हो रहा है तो कमेंट सेक्शन में बताएं, ठीक है, ताकि मैं नेक्स्ट इसका जो फॉर्मूला बच गया है, जैसे मैं आपका सेक्शन फार्मूला, विभाजन सूत्र जिसको कहते हैं, त्रिभुज का क्षेत्रफल, मध्य बिंदु, मतलब और भी कई सारे महत्वपूर्ण फॉर्मूला बचा हुआ है जो मैं नेक्स्ट वीडियो में बना दूंगा। ओके, पहले ये कंडीशंस में अगर आपको प्रॉब्लम है तो बता दीजिएगा ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में मेंशन कर दूं। ओके, तो कैसा लगा वीडियो मुझे कमेंट करके बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और इस तरह का वीडियो चाहना चाहते हो तो क्या करें, बेल आइकन को भी दबा दें ताकि इस तरह का वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ओके, तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।